कृपया ध्यान रखें कि इस चैनल में सभी की सभी जो जानकारी है वो शैक्षिक और सूचनात्मक उद्देश्यों के लिए है। इस यूट्यूब चैनल में प्राप्त किसी भी जानकारी को वित्तीय सलाह, कानूनी सलाह या तो व्यक्तिगत सलाह के रूप में नहीं लिया जाना चाहिए।
जय हिंद दोस्तों, शॉर्ट अपडेट। क्रिप्टो मार्केट काफ़ी ठंडा चल रहा है। मार्केट के अंदर वॉलेटिलिटी काफ़ी कम है। बिना वॉलेटिलिटी यहाँ पर ट्रेडिंग करना काफ़ी मुश्किल है। यहाँ पर जो लॉन्ग टर्म होल्डर है उसके लिए कोई प्रॉब्लम नहीं, बट जो लोग रेगुलर ट्रेडिंग करते हैं काफ़ी सारे बोरिंग हो रहे हैं। हम खुद भी यहाँ पर ट्रेड प्लेस नहीं कर रहे क्योंकि मूवमेंट नहीं होगा तो ट्रेडिंग नहीं होगा। बिटकॉइन का प्राइस 29,333 डॉलर के ऊपर ट्रेड कर रहा है। मार्केट ठंडा होने के बावजूद भी ऐसे मार्केट के अंदर बार बार मार्केट के अंदर नेगेटिव न्यूज़ आते हैं। उस न्यूज़ के बारे में बात करेंगे और फिलहाल ये जो न्यूज़ अभी आ रहे हैं जानबूझ के मेरे हिसाब से प्ले किए जा रहे हैं क्योंकि मैं आपको दिखाता हूँ कि न्यूज़ क्या है। तो पहली जो न्यूज़ है, एक ही न्यूज़ हम कवर करने वाले हैं। पूर्व एसएससी के जो चीफ है वो ये कहते हैं कि स्पॉट Bitcoin ETF है वो कभी भी Approve नहीं होगा। मतलब कि एसएससी ये स्पॉट Bitcoin ETF को कभी भी Approve नहीं करेंगे और वो कह रहे पूर्व एसएससी के चीफ। आज के दिन की बात है, आप देख रहे हो तेरह अगस्त 2023। अब एक कुछ टाइम पहले, इसका नेम भी मैं बता देता हूँ, यहाँ पर नेम आप देख सकते हो। ये पूर्व जो एसएससी के चेयर थे इसका नेम था जय क्लटन, इसको आप थोड़ा याद रखना। आज की डेट यहाँ पर तेरह अगस्त। करते कि एक महीने पहले ये जय नाम का जो चेयर था, एसएससी का पूर्व चेयर था, वो एक महीने पहले क्या कहते थे, यही आर्टिकल है, आप देख सकते हो। ये कहते थे कि ये जो ईटीएफ फाइलिंग हो रहा है एसएससी को, इसको Approve करने के लिए मजबूर कर देगा। मतलब कि इसका ये कहना था, यहाँ पर जे क्लटन यही नेम है, आप देख सकते हो। इसका ये कहना था कि भाई ये दस अगस्त की बात है, यहाँ पर ये कहा था कि जो स्पॉट Bitcoin ETF है यहाँ पर एसएससी को मजबूर कर देगा Approve करने के लिए। यहाँ पर बातें ये भी लिखी थी कि बड़ी बड़ी कंपनी आ रही है, ब्लैक रॉक आ रहा है, फिडेलिटी आ रहा है, इन्वेस्को आ रहा है, तो एसएससी को मजबूर कर देगा ये सभी के सभी ईटीएफ Approve करने के लिए। और कुछ मीटिंग के अंदर मैं मेरे को ये भी सुनने को आया था कि ये कहते थे कि Approve होने की पॉसिबिलिटी ज़्यादा है और Approve करना भी चाहिए, ये अच्छी चीज़ है, ऐसी भी बातें इसने बताई थी। बट आज के दिन ये कह रहे हैं कि भाई ये जो ईटीएफ है कभी भी एसएससी Approve नहीं करेगा। कितना बदल गए, एक महीने के अंदर ये न्यूज़ बदल गया है। अब क्या है आर्टिकल वालों ने लिखा है, क्या डराने के लिए डाला है, क्या पैनिक क्रिएट करने के लिए डाला है, तो फिलहाल किसी का भी मत मानिए, साइकिल को फॉलो कीजिए। मार्केट के अंदर होल्डिंग आता है और बुल मार्केट भी आता है और तेजी भी हमें देखने को मिलता है। मार्केट के अंदर कोई भी न्यूज़ प्ले हो रहे होंगे, ये पैनिक क्रिएट करने के लिए ऐसे न्यूज़ आ सकते हैं, कभी रियल कभी फेक, आपको थोड़ा ध्यान देना पड़ेगा। बट हाँ, मार्केट के अंदर बुल रैली देखने के लिए, ये बहुत ज़्यादा तेज़ी देखने के लिए, ये जो अगर ईटीएफ Approve होंगे तो कुछ उम्मीद से ज़्यादा बड़ा बुल मार्केट हम देख सकते हैं, जो हम उम्मीद कर रहे हैं उससे भी बड़ा बुल मार्केट देख सकते हैं। तो आपको ये एग्जाम्पल मैंने दिखाया कि एक महीने के पहले कोई कुछ और कह रहा है, एक महीने के बाद कुछ और कुछ कह रहे हैं। ऐसा भी हो सकता है कि एसएससी के चेयर गिरी आने वाले टाइम के अंदर Approve कर दे और क्रिप्टो के लिए पॉजिटिव बोलना स्टार्ट कर दे।
तो कहने का मतलब ये है
कि हमें किसी का भी नहीं मानना है। मार्केट के अंदर ऐसा ही होता है, चाहे स्टॉक मार्केट हो चाहे क्रिप्टो मार्केट हो। आपने देखा होगा पंप मार्केट के अंदर, बुल मार्केट के अंदर ऐसी चीज़ें नहीं दिखती है, बियर में ऐसा दिखता है।